राधे राधे, गुड मॉर्निंग श्री हरिदास। सुबह के नौ बजे हुए हैं और मैं स्नान करके आई हूँ। विनोद नहाने के बाद में चले गए हैं पूजा में मंदिर की सफाई करने के लिए। तो मैंने सोचा कि लाला का बिस्तर विस्तर भी सेट कर देते हैं और लाला को ले चलते हैं मंदिर में। मंदिर में आने के बाद में हम लोगों ने कर ली पूजा। हमारी पूजा करने के बाद में परिवरदान भी आ गए चैंटिंग करने के लिए, क्योंकि ये दोनों भी आज बहुत खुश हैं। हमारी पूरी फैमिली आज बहुत ज़्यादा खुश है। क्यों खुश है ये आपको अभी पता लगने वाला, क्योंकि मैं और परी आने वाले हैं इस शॉप पर क्या करने के लिए, नए लाला को ले जाने के लिए। हमारे घर में आज होने वाला है नए वाले लाला का स्वागत। और ये देखो बहुत प्यारी सी, बहुत क्यूट सी लाडली जी बैठी हुई थी। मेरा मन कर रहा था कि लाडली आप भी मेरे साथ में चलो, लेकिन पता है लाडली आज मेरे साथ नहीं आई। खैर कोई बात नहीं, लाला को हमने ले लिया। लाला की बहुत सारी शॉपिंग कर ली हमने यहाँ से। उसके बाद में फिर मैंने सोचा अरे यार लाला सोएंगे कहाँ पे, लाला के लिए नए नया बिस्तर भी तो चाहिए बड़ा सा, क्योंकि बड़े लाला तो बड़ा बिस्तर भी चाहिए। तो मैंने फिर वहाँ होलसेल मार्केट से जो शनील का कपड़ा वगैरह होता है वो सारा ख़रीद लिया और लेसेस वगैरह भी ले ली, क्योंकि मुझे पता है लाला को रात को शयन कराने से पहले ही मैं ये सब सिल डालूंगी, क्योंकि पता है मेरे अंदर बहुत जोश है इस टाइम पे नए लाला के आने की खुशी में। तो सारा जो मार्केट से शॉपिंग हमें करनी थी उसको करने के बाद में ना घर आते वक्त मुझे एकदम से ध्यान आया कि यार हमें नई तुलसी जी भी तो लेनी है। तो मैं नई तुलसी जी लेने के लिए ना नर्सरी में चली गई, लेकिन मैं निराश होकर लौटी क्योंकि नर्सरी वाले ने मुझे बोल दिया कि अभी मार्च तक नई तुलसी जी नहीं मिलेंगी। खैर कोई बात नहीं है, मन बहुत खुश था, घर में आ गई हंसती हंसती। और विनोद ने बहुत अच्छे तरीके से लाला का कर दिया सेवल, और मैंने सीधे मंदिर में जाके ना लाला को विराजित कर दिया ऊपर। यहाँ पे लड्डू भी इंतज़ार कर रहे थे कि भाई भैया आने वाले हैं, तो ये देखो कितने खुश हैं, कितनी प्रसन्न मुद्रा में बैठे हुए हैं। खैर जो छोटा मोटा और जो सामान हम लेके आए थे, जो डेली नीड्स होती हैं घर की, वो सारा सामान की अनपै उसको अनपैक करने लगी परी यहाँ पे। और यहाँ पे पता है वो जो बुग्गू था ना वो भी बहुत शैतानी कर रहा था, बहुत ज़्यादा। तो उस सबसे बीच से निकलने के बाद में मैंने सोचा भाई सबसे पहले अब हम लोग करवाते हैं लाला को स्नान, क्योंकि पता है ना कि जो जब मार शॉप में जाते हैं हम लोग या फिर बाई कोरियर भी हम मंगाते हैं, तो लाला तो गंदगी वंदगी गंदे गंदे हाथ वाथ भी लग जाते हैं ना, तो हमें आते ही फर्स्ट डे में ना अभिषेक नहीं करना चाहिए प्रॉपर तरीके से, क्योंकि जो हम अभिषेक करते हैं ना पंचामृत से, वो अभिषेक पंचामृत जो होता है ना उसको हम वेस्ट नहीं कर सकते, वो हमें सबको ग्रहण करना होता है प्रसाद के रूप में। तो अभी क्या है कि अभी दो दिन तीन दिन हम लाला को ऐसे ही स्नान कराएंगे सिंपल गुनगुने पानी से, और अच्छे से उनको इत्र वगैरह लगाएंगे और अच्छे से उनका श्रृंगार करेंगे हम, और उसके बाद अभिषेक करेंगे बाद में। शाम का टाइम हो रहा था तो मैंने लाला को अच्छे से करा दिया है स्नान। ये वाला देखो इनर भी हम वाइट कलर का नए लेके आए हैं, वार्मर जो लेके आए हैं लाला के लिए, तो वो ग्रहण करा दिया, पोशाक ग्रहण करा दी। ये वाली जो दो तीन पोशाक तो ऐसी थी कि वो काफ़ी बड़े साइज़ की थी और मतलब पंद्रह इंच तक के लाला को आ जाएंगे, लेकिन इन लाला ने वो नहीं पहनी। मैंने बहुत कोशिश कर ली, मैं समझ गई कि ये वाली पोशाक ये नहीं पहनने वाले हैं। मतलब लाला भी मम्मा के जैसे नेचर के हैं, मेरे जैसे नेचर के हैं, उनको ढीले ढाले कपड़े पहनना ज़्यादा <laughs> पसंद है। तो लाला ने वूलन का जो ओवरकोट टाइप था ना, मैं ये वाले भी दो लेके आई थी, उनमें से ये पिंक और ग्रीन वाला लाला ने ग्रहण कर लिया। बहुत आराम से, इतने प्यारे लग रहे थे पहन के, मैं बता नहीं सकती आपको। खैर मैंने लाला को आभूषण वगैरह पहना दिए हैं, तैयार कर दिया है और बाली वगैरह सब मैंने अभी डाल दी लाला को और अच्छे से कर दिया तैयार। तो पूरे विधि विधान से ही सब कुछ कराया मैंने, लेकिन क्योंकि देर बहुत ज़्यादा हो रही थी ना, शाम दिन छिपने वाला हो रहा था, तो मुझे दिन छिपे से पहले पहले सारा कुछ करना था। तो फिर जल्दी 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 मैंने और विनोद ने मिलके सब कुछ कर लिया और बहुत अच्छे से सब कुछ हो चुका है। मैं अभी फेस रिवील नहीं कर रही हूँ, नेक्स्ट वाली वीडियो में आपको फेस रिवील करूँगी लाला का। तो हम लोग जब मार्केट गए थे तो बाबा शाम की भी पोशाक आनी ज़रूरी थी। ये वूलन की पोशाक हम बाबा की लेके आए और ये मुझे परी ने ही रिमाइंड कराया था, मम्मा बाबा की पोशाकें भी लेनी है, इसको पसंद आ गई थी तो बाबा की पोशाक भी ले ली। उसके बाद में फिर हम लोगों ने सोचा कि चलो बाद में, अभी क्या है लाला को भोग वगैरह भी लगाएंगे ना, बिना स्नान करे बिना पूजा करे तो हम भोग भी नहीं लगा सकते थे ना। तो सोचा कि पहले अच्छे से विधि विधान पूर्वक करते हैं पूजा। देखो कोई भी अगर काम करना है ना तो पूरा तसल्ली से करना चाहिए। बहुत ज़्यादा अगर आप उल्टे सीधे तरीके से करोगे ना तो पूजा करने में मन नहीं लगता है। और मेरा यही है कि जब मैं पूजा करती हूँ ना डेली, तो मुझे मेरे रूटीन वाली जो पूजा है ना वो करने में भी मुझे टाइम लगता है, इसीलिए टाइम लगता है, मैं पूरा विधि विधान से ही पूजा करती हूँ। तो ये देखो, आप लोग देखना हमेशा कि मेरे माथे पे, मेरे हस्बैंड के माथे पे और मेरे बच्चों के माथे पे इस्कॉन का तिलक ज़रूर होता है। देखो भाई, ये हम लोगों के हिंदुत्व की सबसे बड़ी निशानी होती है कि हमारे माथा ना कभी सूना नहीं होना चाहिए, हमारे माथे पे हमेशा चंदन का तिलक होना चाहिए, रोली का तिलक होना चाहिए और घर में दोनों टाइम की जोत ज़रूर जलनी चाहिए। तो भाई सब कुछ करने के बाद में हमने कर ली पूजा। इतना मन मेरा प्रसन्न था कि मैं बता ही नहीं सकती हूँ। सच में मेरे पास ना शब्द नहीं है बताने के लिए कि मैं अपनी खुशी को कैसे जाहिर करूँ आप लोगों के सामने। और मैं जितनी खुश हूँ ना, मुझसे भी ज़्यादा खुश परिवरदान है और विनोद है, क्योंकि पता है इन लाला के आने का ना कब से हम लोग इंतज़ार कर रहे थे और ये आ ही नहीं रहे थे। कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा था कि पता नहीं क्यों लाला इतने विलंब के बाद आए हैं, इतना इंतज़ार कराने के बाद में आए हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा था। अंदर ही अंदर ही अंदर ही अंदर मैं मन में बहुत खुश हो रही थी ये सोच सोच के कि, और बहुत हंसी भी मुझे आ रही थी अंदर ही अंदर कि लाला तुमने आने में ना इतना टाइम क्यों लगाया।
खैर एनीवे जो भी था, मेरी जो मन की मुराद पूरी हो गई। पूजा पाठ करने के बाद में हमने लाला को ना दोनों लालाओं को और बाबा श्याम को भी सफ़ेद रसगुल्लों का लगाया भोग। वो भोग लगाने के बाद में फिर मैंने सोचा कि छोटे लाला आए हैं ना तो उनको अन्न तो अभी ग्रहण कराएंगे नहीं, तो अभी बाबा श्याम को भी और लड्डू को भी अन्न का भोग लगेगा, तो अब लाला को क्या भोग लगेगा। तो फिर हमने लाला को लगाया बनाना शेक बनाया, बनाना शेक का हम लोगों ने लगा दिया भोग।